हेलो स्टूडेंट्स, आज नोट्स में आगे बढ़ते हुए अपन करने वाले हैं इसका दूसरा क्वेश्चन। तो ये अध्याय दो है, कक्षा बारहवीं रसायन विज्ञान। मेरा नाम sandeep khare है। तो चलो फिर शुरू कर लेते हैं अच्छे से। देखो दूसरा क्वेश्चन है, सांद्रता के आधार पर विलयनों के प्रकार समझाइए। तो बहुत सारे विलयन के प्रकार होते हैं सांद्रता के आधार पर। तो ये सांद्रता क्या होती है, फिर विलयन इतने प्रकार के कैसे हो गए, तो अभी आपको समझ में आ जाएगा। बस थोड़ा सा पेशेंस रखिए, धीरज रखिए, सब समझ में आ जाएगा। ये इसका नोट्स का जो आंसर है वो पहले से इसलिए दिखा देते हैं ताकि आप इसको बाद में समझने के बाद अच्छे से नोट कर सको, ठीक है। तो ये भी इसका पूरा आंसर ही है जो आपको नोट करना है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको समझेंगे कि सांद्रता के आधार पर विलयन कितने प्रकार के होते हैं। देखो अभी तक हमने क्या पढ़ा हुआ है, विलयन। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा इसको पहले हम आ, ठीक है, अब थोड़ा समझते हैं। यहाँ पे अभी तक हमने क्या पढ़ा हुआ है, विलयन। अब विलयन के कितने घटक होते हैं, मैंने आपको बताया है विलयन के दो घटक होते हैं। कौन कौन से होता है, पहला विलेय, ठीक है, और दूसरा क्या होता है, ध्यान से समझिएगा, दूसरा क्या होता है, विलायक, ठीक है। ये तो हमने फर्स्ट वीडियो लेक्चर से समझ लिया है कि विलयन के दो घटक होते हैं, एक होता है विलेय और दूसरा होता है विलायक। इनसे मिलकर ही विलयन बनता है। इसको चित्र के माध्यम से भी यहाँ पे हम देख सकते हैं। जैसे यहाँ पे हमने एक बीकर लिया और बीकर के अंदर हमने पानी मिला लिया, ठीक है। तो यहाँ पे हम पानी डाल देते हैं। ये मान लो कि पात्र के अंदर कोई पानी है, बस समझना है, अभी थोड़ी देर में चित्र के माध्यम से भी समझ में आ जाएगा, बस थोड़ा सा धीरज रखिएगा। और इसमें यदि हम थोड़ी सी मात्रा में कोई दूसरा पदार्थ मिला रहे हैं, ऐसे समझो इसमें हम कोई दूसरा पदार्थ मिला रहे हैं, ये इसमें रखा हुआ है तो इसको इसमें डाल रहे हैं। तो जो ज्यादा मात्रा में है उसे क्या कहते हैं, विलायक। तो ये विलायक क्या है, जो ज्यादा मात्रा में है, और जो कम मात्रा में है वो क्या है, विलेय। इनको आपस में मिला दो तो क्या बन जाएगा, विलयन। लेकिन इसकी सांद्रता, सांद्रता मतलब अभी समझ लो आप, सांद्रता का मतलब होता है मात्रा। इसकी कम मात्रा मिलाएंगे तो कौन सा विलयन बनेगा, है ना, इसकी ज्यादा मात्रा मिलाएंगे तो कैसा विलयन हो जाएगा, ये समझना है। तो क्वेश्चन यही बोल रहा है कि सांद्रता के आधार पर, मतलब जो विलेय इसमें डाल रहे हो, एक चम्मच डाला कि दो चम्मच डाला कि दस चम्मच डाला, कितना डाला विलेय, तो ये जो विलेय है यही हमें बताना है कि कितनी मात्रा में ये है और उससे कितने प्रकार के जो विलयन है वो हमें प्राप्त होते हैं और उनको हम क्या बोलते हैं। समझ में आया कि नहीं? मतलब विलयन जो बनता है वो किससे बनता है। देखो हमने जैसे मान लो पानी के अंदर एक चम्मच शक्कर डाल दी, तो वो एक प्रकार का विलयन बनेगा। अब उसमें यदि हमने दस चम्मच शक्कर डाल दी किसी पानी के अंदर, एक लीटर पानी के अंदर मान लो दस चम्मच शक्कर डाल दी तो वो सीरा बन जाएगा। तो विलयन भी डिफरेंट टाइप के होंगे, तो इसलिए बोला गया है कि सांद्रता के आधार पर। अब इसको ऐसे समझो, एक उदाहरण से हम इसको समझते हैं, अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे चित्र है कुछ, अब इनको ध्यान से समझते जाना अच्छे से, ठीक है। अब देखो ध्यान से, ये आपको पहला चित्र दिख रहा होगा, इसमें बताओ ये क्या है। एक गिलास में पानी रखा हुआ है, ठीक है। अब इसमें जो हम नमक मिला रहे हैं, नमक क्या है यहाँ पे बताओ, विलायक है कि विलेय है? अच्छे से बताओ, सोच के बताओ, विलायक है कि विलेय है नमक? तो नमक है विलेय। अब यहाँ पे विलेय हमने बिल्कुल थोड़ा सा मिलाया है इसमें, तो अब जैसे इतना सा नमक इस पानी के अंदर घोलेंगे तो एक विलयन बन जाएगा। ऐसे विलयन को बोलते हैं तनु विलयन। क्या बोलते हैं? तनु विलयन। याद रखिएगा, विलेय बहुत कम हो जिसमें, विलेय क्या हो, बहुत कम हो, थोड़ा सा एक चुटकी नमक, एक गिलास पानी के अंदर एक चुटकी नमक मान लो आप, तो उससे जो पानी जो विलयन बनेगा, पानी के अंदर उतना सा नमक जाएगा तो विलयन बनाएगा, उसे कहेंगे तनु विलयन। इसे इंग्लिश में बोलते हैं डाइल्यूट सॉल्यूशन, तनु विलयन। तो तनु विलयन की परिभाषा क्या लिखोगे एग्जाम में? ऐसा विलयन जिसमें विलेय बहुत कम मात्रा में होता है, ऐसा विलयन जिसमें विलेय क्या होता है, बहुत कम मात्रा में होता है। अब यहां देखो, इसमें थोड़ा सा पानी है, लेकिन इतना एक चम्मच, देखो कितनी बड़ी चम्मच है, इसमें नमक भरा हुआ है। अब ये पूरा उड़ेल देते हैं इसमें, तो क्या होगा, इससे जो विलयन बनेगा उसे बोलेंगे सांद्र, यानी गाढ़ा। सांद्र मतलब क्या होता है, गाढ़ा विलयन। बहुत ही सरल है ना। तो अब तो आप सोच रहे होंगे सर ये तो बिल्कुल सरल है, जिसमें अपन क्या कर रहे हैं, थोड़ा सा विलेय मिला रहे हैं वो बनेगा तनु विलयन, और जिसमें ज्यादा विलेय मिला दिया, ज्यादा विलेय उड़ेल दिया ऐसे बोलेंगे तो वो बनेगा सांद्र। इसे इंग्लिश में बोलते हैं कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन, अपनी भाषा में इसे बोलेंगे गाढ़ा विलयन, जैसे सीरा है ना, पानी के अंदर अगर ज्यादा मात्रा में शक्कर डाल दो तो वो क्या बन जाता है, सीरा बन जाता है। तो वो क्या है, गाढ़ा विलयन है कि नहीं है? तो तनु विलयन जिनमें विलेय की मात्रा बहुत कम होती है, सांद्र विलयन जिसमें विलेय की मात्रा अधिक होती है। अब इसके अलावा और भी होते हैं विलयन। ये सब विलेय को देखो, विलेय को चेंज कर रहे हैं, विलेय को चेंज कर रहे हैं। मान लो पानी एक लीटर, सब में विलेय अलग अलग हिसाब से मिला दो, तो वो है ऐसा। अब इसके बाद आता है, अगर हम बात करें थोड़ी सी और आगे बढ़े, तो अगर इसमें हम यही पूरा ये ये समेत पूरा मिला दें, तो अब ये हो जाएगा संतृप्त। विलेय और पूरा मिला दें, अब पानी जो विलायक है वो बोलने लगे कि नहीं बस अब अब मत मिलाओ, तो अपन बोलेंगे कि ये संतृप्त हो गया, संतुष्ट हो गया। तो विलेय की ऐसा विलयन जिसमें अब और अधिक विलेय नहीं मिलाया जा सकता, जिसमें अब जैसे मान लो एक चम्मच मिला दिया तो गाढ़ा विलयन हो गया, जैसे सांद्र बोलने लगे, अब ये नीचे जो डला है यहाँ पे देखो ये नीचे गिरा हुआ है, ये भी अगर इसमें डाल दो तो अब पानी क्या बोलेगा, अब मत मुझमें कुछ मिलाओ, तो वो बन जाएगा संतृप्त। संतृप्त यानी वो तृप्त हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं? तो उसमें अब वो बोलेगा कि अब इसमें और विलेय नहीं घोला जा सकता, तो इसकी डेफिनेशन वही बन जाएगी संतृप्त विलयन की, ऐसा विलयन जिसमें विलेय की और अधिक मात्रा नहीं घोली जा सकती। समझ में आया कि नहीं? तनु विलयन क्या है? जिसमें विलेय बहुत कम मात्रा में घोला जा घोला गया हो, मतलब इसमें और भी मिला सकते हैं आराम से। सांद्र क्या है? जिसमें इतना मिला दिया हो गया, गाढ़ा हो गया, सांद्र विलयन हो गया, कंसंट्रेटेड हो गया। लेकिन अब इतना पूरा और मिला दिया, मतलब अब पानी खुद बोलने लगा है कि अब मत मुझमें कुछ मिलाओ, मुझमें अब विलेय नहीं मिलाया जा सकता, तो वो हो गया संतृप्त। समझ में आया कि नहीं? वो क्या हो गया? संतृप्त। तो इस तरीके से हम आगे बढ़ते जाएंगे। तो जैसे मैं आपको नोट्स में थोड़ा सा दिखा दूं तो आपको और क्लियर हो जाएगा, तो थोड़ा सा आपको याद होने लगेगा। यहाँ पे देखो और आगे चलेंगे। सांद्रता के आधार पर विलयनों के पहला क्या है? तनु विलयन, डाइल्यूट सॉल्यूशन इसे बोलते हैं। आप इसी तरीके से इंग्लिश शब्दों का भी यूज करते जाएंगे ताकि आगे जब स्टडी करो तो थोड़ा सा इजी हो जाए। वे विलयन जिनमें विलेय की मात्रा विलायक की अपेक्षा बहुत कम होती है। किसकी मात्रा? विलेय की मात्रा कम होती है। किसकी अपेक्षा? विलायक, यानी विलायक बहुत ज्यादा है, उसमें विलेय बहुत कम। विलेय की मात्रा विलायक की अपेक्षा कैसी होती है? कम, मतलब एक गिलास पानी में एक चुटकी नमक। समझ में आया कि नहीं? तो वो विलेय क्या है? विलेय की मात्रा बहुत कम होती है, इसको अंडरलाइन करो आप, बहुत कम होती है, यानी विलेय बहुत कम है, इसका मतलब है कि वो तनु विलयन है। देखो आगे सन, फिर आता है सांद्र विलयन। वे विलयन जिनमें विलेय की मात्रा तनु विलयनों से तो अपेक्षाकृत कैसी होती है? अधिक। तनु विलयनों से तो कैसी होती है? अधिक होती है। मतलब तनु विलयन में क्या है? एक चुटकी नमक मिला दिया एक गिलास पानी के अंदर, तो तनु विलयन में तो एक चुटकी मिलाया था, लेकिन सांद्र में क्या कर दिया? एक चम्मच मिला दिया। तो सांद्र में तनु से थोड़ा सा ज्यादा मिलाया है नमक, एक चम्मच मिला दिया इस बार। तो ये है कि इनकी तुलना किससे कर देना? तनु विलयन से। सांद्र विलयन की तुलना किससे कर देना? तनु। कि वे विलयन जिनमें विलेय की मात्रा तनु विलयनों की अपेक्षा कैसी होती है? अधिक होती है, सांद्र विलयन कहलाते हैं। समझ में आ रहा है कि नहीं? कमेंट में जरूर बता देना, ठीक है। कोई दिक्कत है तो भी बता देना, सब कुछ देखेंगे अपन। संतृप्त क्या है? मतलब ये सैचुरेटेड हो गया है, ये अब तृप्त हो चुका है। तो इसमें क्या है, वे विलयन जिनमें किसी निश्चित ताप पर विलेय की और अधिक मात्रा नहीं घोली जा सकती, विलेय अब नहीं घोला जा सकता। जैसा कि मैंने आपको बताया कि पानी यानी विलायक खुद बोलने लगा है कि अब मत कुछ इसमें घोलो, इसमें बहुत सारा घोल दिया गया हो, तो वो क्या कहलाता, संतृप्त। अब इसके बाद आता अति संतृप्त, फिर इसको समझेंगे। तो थोड़ा सा वापस चलते हैं, ये तीनों चीजें तो समझ में आ गई होंगी। अब यहाँ पे देखो, इसमें इस चित्र में आप देखो ध्यान से, अब मैं दोनों चित्रों को अच्छे से समझा देता हूं आपको, तो अच्छे से समझ में आने लगेगा कि क्या है। देखो ध्यान से, ये पूरा का पूरा नमक इसमें घोलेंगे तो ये बन जाएगा संतृप्त, मतलब इसमें अब और नहीं घोला जा सकता। ये देखो कितना ज्यादा है, विलेय बहुत ज्यादा है ना। और नीचे देखो, इससे भी ज्यादा विलेय फिर भी अगर घोल रहे हो तो उसे बोलते हैं अति संतृप्त, अति संतृप्त। ये केवल क्या है, संतृप्त। ये केवल क्या है बताओ, संतृप्त है। हाँ, इसमें पानी कहने लगा कि हाँ इतना घोल दो, अब मत घोलना, अब नहीं घोला जा सकता, लेकिन फिर भी तुमने घोल दिया, तो फिर वो क्या हो जाएगा, अति संतृप्त हो जाएगा। क्या हो जाएगा, अति संतृप्त। तो फिर आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि बाकी के दो तो फिर असंतृप्त होंगे ना, जो अभी पहले पड़े हुए हैं, कौन कौन से, तनु और सांद्र। आपके दिमाग में ये क्वेश्चन तो आना चाहिए कि सर तनु और सांद्र जो हैं वो क्या असंतृप्त हैं, जब इसमें और मिला देते हैं तो संतृप्त हो जाता है। तो आंसर है हाँ। तनु विलयन में बताओ और विलेय घोला जा सकता है क्या? तनु विलयन में क्या और विलेय घोला जा सकता है? बिल्कुल घोला जा सकता है। उसमें एक एक गिलास पानी में एक चुटकी नमक मिला दिया है तो क्या इसमें और नहीं घोला जा सकता? बिल्कुल घोला जा सकता है, मतलब विलेय और मिलाया जा सकता है। तो हम कह सकते हैं कि ये असंतृप्त है, अभी तृप्त नहीं हुआ है, अभी इसका जो विलायक पानी है वो बोल रहा है कि अभी इसमें और घोल सकते हैं। तो तनु विलयन कैसा है? असंतृप्त है। सांद्र विलयन गाढ़ा तो हो गया है लेकिन उसमें और विलेय डाल सकते हैं जब तक कि वो संतृप्त ना हो जाए। इस पॉइंट को पकड़ो, गाढ़ा विलयन है, सांद्र विलयन है, लेकिन उसमें और विलेय डाल सकते हैं जब तक कि वो संतृप्त ना हो जाए। इस पॉइंट को पकड़ो आप। तो कहने का मतलब है कि विलयन सिर्फ तीन प्रकार के ही होते हैं, और फिर इनको असंतृप्त में दो भागों में डिवाइड कर दिया है तो वो फिर हो गया दो और, अगर और डेप्थ में जाएं तो। तो संतृप्त, अति संतृप्त और असंतृप्त। तो पहले अपन ने देखा है असंतृप्त विलयनों को, जिनमें तनु और सांद्र आते हैं, जिनमें विलेय पदार्थ काफी कम होता है, और सांद्र विलयन में इसके इससे थोड़ा सा ज्यादा होता है, लेकिन होते दोनों कैसे हैं? असंतृप्त, मतलब उसमें और विलेय डाला जा सकता है। अब संतृप्त की बात करें कि और विलेय डाल देते हैं डाल देते हैं तो फिर एक स्थिति ऐसी आती है जहां पे विलयन संतृप्त हो जाता है।
फिर उसके बाद फिर भी यदि ज़बरदस्ती उसमें और विलेय घोल दिया जाए तो फिर वो बन जाता है अति संतृप्त विलयन। पॉइंट पकड़ में आया कि नहीं? तो ये होते हैं विलयन। तो ये किसके आधार पर है? विलेय की सांद्रता के आधार पर। मतलब विलेय को जिस जिस मात्रा में घोलते जा रहे हो, विलयन के प्रकार बदलते जा रहे हैं, और इसे अपन बोलते हैं सांद्रता के आधार पर विलयनों के प्रकार। तो आओ एक बार फिर नोट्स में वापस चलते हैं। यहाँ पे ये देखो, सांद्र विलयन, गाढ़ा विलयन कैसे बनता है? तनु विलयन से थोड़ा सा ज़्यादा है, इसमें थोड़ा सा ज़्यादा विलय मिला। इसमें साफ़ साफ़ लिखा है वे विलयन जिनमें विलेय की मात्रा तनु विलयनों से अपेक्षा कैसी होती है? तो अधिक होती है। लिखा है ना साफ़ साफ़ इसे सांद्र विलयन कहते हैं। और संतृप्त विलयन क्या है? जिसे सैचुरेटेड, कि अब ये संतृप्त हो चुका है। वे विलयन जिनमें किसी निश्चित ताप पर, मतलब टेम्परेचर निश्चित रख लो, ये थोड़ा सा याद रखना कि टेम्परेचर बढ़ाओगे ना तो फिर दिक्कत हो जाएगी, पानी उड़ जाएगा, तो फिर वैसे भी गाढ़ा होने लगेगा। तो वे विलयन जिनमें किसी निश्चित ताप पर विलेय की और अधिक मात्रा नहीं घोली जा सकती, संतृप्त है, संतृप्त है, बहुत ध्यान से समझो, संतृप्त है, पहले से तृप्त है, भरा हुआ है इसका पेट, अब ये विलेय को और अधिक नहीं ग्रहण कर सकता। तो संतृप्त मतलब विलेय और अधिक नहीं घोला जा सकता। सांद्र मतलब केवल गाढ़ा है, अभी घोल सकते हैं, और जब घोलोगे तो वो फिर संतृप्त बनने लगेगा। और असंतृप्त देखो क्या है, जो अभी तृप्त नहीं है, असंतृप्त जो संतृप्त नहीं है। तो अब लिखोगे कि वे विलयन जिनमें विलेय की और अधिक मात्रा घोली जा सकती है, मतलब जिनमें जो असंतृप्त है, जो तृप्त नहीं है, तो उसमें विलेय घोला जा सकता है। और ऐसे कौन कौन से विलयन होते हैं? देखो लिखा है तनु और सांद्र विलयन इस श्रेणी में आते हैं। लिखा है कि नहीं बताओ साफ़ साफ़, तनु और सांद्र विलयन इस श्रेणी में आते हैं, तो इसलिए मैंने आपको समझाया है। अति संतृप्त, देखो सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन वे विलयन जिनमें विलेय पदार्थ की मात्रा संतृप्त विलयन की अपेक्षा अधिक होती, मतलब पहले से ही संतृप्त है, अब संतृप्त विलयन से भी अधिक विलेय घोल दोगे तो वो क्या बन जाएगा, अति संतृप्त। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे इस वाले चित्र में आपको बताया था, यहाँ पे देखेंगे अपन, ये देखो इसमें देखो विलेय एकदम उड़ेला जा रहा है, समझ पा रहे हैं कि नहीं? तो ये बताओ कौन सा विलयन बनेगा, अति संतृप्त। कौन सा बनेगा, अति संतृप्त। ये क्या बनेगा, केवल संतृप्त। इसमें इतना मिला दोगे तो ये पानी बोलने लगेगा कि अब मत घोलो, हो गया एक बार संतृप्त। समझ में आया कि नहीं? तो ये पॉइंट होते हैं। तो उम्मीद है कि ये वाला क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, और अगर आ गया है तो आप यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार। मैं साइड हो जाता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लो इसका।
फिर इसका भी ले लो। बहुत ही बढ़िया नोट्स बनाते चलो, बहुत ही मस्त पढ़ाई करते चलो, बहुत ही सरल सब्जेक्ट है केमिस्ट्री, बस ध्यान से समझते जाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अगर आपको कोई दिक्कत हो रही है तो कमेंट में जरूर बता दिया करो कि सर यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है, सर यहाँ पे दिक्कत हो रही है, तो हम लोग उसको सॉल्व करेंगे ना, है ना। तो अच्छे से समझते जाओ, कोई दिक्कत तो नहीं है। नोट्स और पीडीएफ में चाहिए है नोट्स तो फिर टेंशन मत लो, वेबसाइट अपडेट कर देंगे, डेली के लेक्चर रिकॉर्ड, जो रिकॉर्डेड लेक्चर है इनको अच्छे से देखते जाओ, हम उसी में बता देंगे आपको कि कब वेबसाइट का नाम क्या है, नोट्स कैसे मिलेंगे, उसमें पूरा यहाँ पे चला देंगे, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो टेंशन की बात बिल्कुल भी नहीं है। उम्मीद करते हैं कि ये वाला क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ में, नोट्स के साथ में। तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।